नाइनटीन एटीज़ के ज़माने की बात है कि विवियन रिचर्ड्स जो वेस्ट इंडीज की टीम के कप्तान थे उस समय क्रिकेट में, वो भारत आए हुए थे। इन दोनों का प्रेम संबंध था। तो एक गर्भवती हुई उस दौरान। अब 1970 के दशक में जो एमटीपी एक्ट था पारित हो चुका था, मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ़ प्रेगनेंसी हो सकता था। तो इनके सब रिश्तेदारों ने यही सलाह दी कि भाई गर्भपात करवा लो। पर इनको लगता था कि भाई मेरे प्रेम का एक प्रतीक है बच्चा तो मैं कैसे उसको मार दूँ? तो इस महिला ने ठान लिया कि मैं गर्भपात नहीं करवाऊँगी। ये 1980 के दशक की बात है 80 के दशक के अंत के समय की बात है 85 के आसपास की बात है शायद। क्योंकि हम उस समय बहुत छोटी उम्र में थे, लेकिन उस समय टीवी पे अखबारों में चीज़ें चल रही थी ये सब। मतलब भारतीय समाज ने कोई कसर नहीं छोड़ी इस महिला को जलील करने की। और ये मतलब पहाड़ की तरह खड़ी हो गई कि चाहे कोई कुछ कर ले, मैं बच्चे को नहीं मारूँगी। फिर ये माँ बनी, दुनिया भर में मज़ाक बना इसका, जीना मुश्किल कर दिया लोगों ने, इतना ट्रोल किया इसको। अब उसकी बेटी जो है वो अफ्रीकन इंडियन है, क्योंकि बाप अफ्रीका मतलब सॉरी वेस्ट इंडीज का है और बेटी मतलब माँ यहाँ की है। Masaba Gupta नाम है उस लड़की का। कभी ट्विटर पे या फेसबुक पे देखिए, बहुत स्मार्ट लड़की है। और उसको रेशियल बहुत सारा झेलना पड़ता है इनजस्टिस, क्योंकि उसका जो हुलिया है वो कुछ कुछ वेस्ट इंडीज से मिलता जुलता है। तो एक दो बार ऐसा हुआ कि उसके खिलाफ लोगों ने व्यंग्य किए फेसबुक वगैरह पे, ट्विटर पे, तो उसने कैसे मुंह तोड़ जवाब दिया उन चीजों का, बहुत रोचक पक्ष है वो भी। एक एग्जाम्पल समझ में आ रहा है पिछले 20-30 साल में हमें, वो भी 21वीं सदी और 20वीं सदी के अंत की बात हो रही है। इसलिए जब किसी का मूल्यांकन करना तो परिस्थितियों को ध्यान रखें कि उन परिस्थितियों में यह संभव नहीं रहा होगा कि वो अपने घर में कहे या कुछ और करे। तो पहला मामला गोलूपन, भावनात्मक दबाव में आना। दूसरा अपने घर से न कह पाना, क्योंकि उस जमाने में ऐसा संभव नहीं था कि लड़की अपने पेरेंट्स से ऐसी बात कह सके, बहुत मुश्किल बात है। चलिए समाप्त हुए सारे सवाल।